अस्सलाम वालेकुम, hope all of you are doing well. आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं कैसे आप कन्वर्जन्स की कैंपेन्स रन करेंगे। इससे पहले मैंने आपको दो वीडियो में टिकटॉक पिक्सल सेटअप करना सिखाया था कि कैसे आप अपने Shopify वेबसाइट पर टिकटॉक पिक्सल सेटअप करते हैं। कन्वर्जन्स की ऐप रन करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि आपके पास टिकटॉक पिक्सल सेटअप होना चाहिए और आपके इवेंट्स एक्टिव होने चाहिए। अगर एक्टिव नहीं होंगे तो हम कैंपेन रन करेंगे, हमारे इवेंट्स जो होंगे वो लॉन्च हो जाएंगे और वो एक्टिव हो जाएंगे। तो कैसे रन करना ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। अगर आपने अभी तक WhatsApp ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में, उसे ज्वाइन कर लें और आप मुझे Instagram पर फॉलो करके मुझसे लाइव चैट भी कर सकते हैं। आने वाली वीडियोज़ में मैं आपको स्ट्रेटजीज़ बताऊँगा कि किन स्ट्रेटजीज़ को अमल करते हुए आप अपने प्रोडक्ट को टेस्ट करेंगे, अपने प्रोडक्ट को वर्टिकली स्केल करेंगे और कैसे आप अपने प्रोडक्ट को सिलेक्ट करेंगे। कैंपेन्स का एक जो मॉड्यूल है, एक फेस है, वो फेस आप कैसे लर्न करेंगे और लर्न करने के बाद आप अपने लिए और अपने क्लाइंट के लिए अच्छे रिजल्ट जनरेट कर पाएंगे। तो tiktok marketing की वीडियोस ऑलमोस्ट थर्टीन तक मैंने बना दी हैं और आने वाली वीडियोस में बहुत कुछ सीखने वाला है। सो काइंडली वीडियो से आपने बहुत कुछ लर्न करना है। अगर आपकी कोई कन्फ्यूजन हो तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं थ्रू WhatsApp एंड Instagram. तो चलते हैं अपने ऐड अकाउंट पर। तो मैंने अपना ऐड अकाउंट ओपन कर लिया। ये मेरे पास एक ऐड अकाउंट है और इस ऐड अकाउंट पर हम आज कैंपेन क्रिएट करेंगे कन्वर्जन्स की, और बाकी जो कैंपेन्स थी वो मैं आपको सिखा चुका हूँ कि कहाँ पर और कैसे यूज़ करते हैं। तो नॉर्मली यहाँ पर मैंने कुछ कैंपेन्स रन की थी टेस्टिंग के लिए और आज जो है हम एक नई कैंपेन्स क्रिएट करेंगे। तो आपने क्या करना है, क्रिएट के बटन पर क्लिक करना है। जैसे कि आप क्लिक करेंगे आपको ऑप्शंस मिलेगी यहाँ पर कन्वर्जन्स की। तो कन्वर्जन्स की क्यों रन किया जाता है, आप अपनी वेबसाइट पर परचेज़ लाना चाहते हैं, अपने प्रोडक्ट पेज पर परचेज़ लाना चाहते हैं या आप एक इंस्टेंट पेज पर परचेज़ करना चाहते हैं, तो दो ऑप्शन होते हैं। तो आज की वीडियो में हम ये सीखेंगे कैसे आप अपने प्रोडक्ट पेज पर परचेज़ लाएंगे। तो जैसे ही आप कन्वर्जन्स पर क्लिक करेंगे यहाँ पे आप अपने कैंपेन का नेम रख सकते हैं। तो नेम रखने के लिए मैं आपको रिकमेंड करूँगा हमेशा जो है ऐसा नाम रखें कि जब आप बाद में अपनी कैंपेन्स का एनालिसिस करें तो आपको याद रहे कि आपने किस कैंपेन का एनालिसिस करना है। तो नाम रखना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, बाद में आपको कन्फ्यूजन्स नहीं होती। फॉर एग्जांपल आज हम कैंपेन रन करने वाले हैं एक शूज़ के लिए, तो मैं हमेशा यहाँ पे प्रोडक्ट का नेम ज़रूर लिखता हूँ कि मैं किस चीज़ की कैंपेन रन कर रहा हूँ। तो फर्स्ट मैं मैं ये भी यहाँ पर लिखता हूँ कि ये मेरी पहली कैंपेन है, तो उस कैंपेन के लिहाज से ये मेरा एक ज़ीरो फेस है। मीन्स कि मैंने आज अभी तक इस प्रोडक्ट की कोई कैंपेन नहीं की, मैंने मैं इस प्रोडक्ट को चेक करना चाहता हूँ मार्केट में कैसा है। तो मैं इसको फेज़ ज़ीरो भी कह सकता हूँ, इसको टेस्ट भी कह सकता हूँ, टेस्ट वन भी कह सकता हूँ। तो प्रोडक्ट का नेम रखना बहुत ज़रूरी है। तो मैं यहाँ पर इसको फेस फेज़ ज़ीरो का नाम दूंगा और साथ में यहाँ पर मेंशन करूँगा मैं किस प्रोडक्ट के लिए ऐड रन कर रहा हूँ ताकि मुझे याद रहे। तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ शूज़ ठीक है, यहाँ पे मैं इस शूज़ मेंशन कर देता हूँ। और यहाँ पे अगर मैं मेरे अब ये सारा साइकोलॉजिकल वर्क होता है मार्केटिंग करना। अब आपके माइंड में क्या है कि आपने कितने क्रिएटिव क्रिएट बनाए हुए हैं तो उसके लिहाज से होता है, बट हम स्क्रैच से सीख रहे हैं तो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप चीज़ें बताऊँगा। तो फेस ज़ीरो शूज़ और साथ ही हम यहाँ पे लिख लेते हैं कैंपेन वन, ठीक है। ये मैंने जनरली नाम लिखा है, लेकिन जब हम स्ट्रेटजीज़ पर आएंगे तो मैं आपको वहाँ पर ब्रीफली बताने वाला हूँ कि जब हमारे पास ज़्यादा क्रिएटिव्स होते हैं या ज़्यादा एड सेट होते हैं तो हमें यहाँ पर क्या लिखना चाहिए, जो हमें जब हम एनालिसिस करते हैं तो हमारे लिए काफ़ी बेस्ट है। अच्छा, यहाँ पर कैंपेन नेम रखने के बाद यहाँ पर आपको थ्री ऑप्शंस मिलते हैं, क्रिएट, स्प्लिट, टेस्ट। आप ये अभी नहीं करेंगे स्टार्ट में, इस स्ट्रेटजी को हम बाद में यूज़ करेंगे। उसके बाद आता है कैंपेन बजट ऑप्टिमाइजेशन। अब ये कंपेन बजट ऑप्टिमाइजेशन को मोस्टली जो है हम प्रॉबली सी बी ओ कहते हैं। सी बी ओ क्या होता है कि आपके पास एक कैंपेन है, उसके अंदर डिफरेंट एड सेट्स हैं और डिफरेंट एड सेट में आपके पास एक या दो क्रिएटिव्स हैं। आप कैंपेन लेवल पर ही अपना बजट डिसाइड कर लेते हैं कि इस कैंपेन को मैंने इतना बजट देना है। अगर मैं ये ओपन करता हूँ तो यहाँ पर मुझे बजट देने की ऑप्शन मिलती है, एटलीस्ट मैं फिफ्टी यूरो से स्टार्ट कर सकता हूँ, ठीक है। तो स्टार्ट में जब आप नया काम स्टार्ट कर रहे हैं, आपका नया स्टोर है, फर्स्ट कैंपेन है, तो आप कभी भी सी बी ओ के साथ काम नहीं करेंगे। हाईली रिकमेंड मैं ये करूँगा कि आप सी बी ओ के साथ काम नहीं करेंगे, इसको आपने हमेशा ऑफ रखना है। एक टिप भी मैं आपको बता देता हूँ, आप कहेंगे सी बी ओ कब काम करते हैं। सी बी ओ के लिए मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा जब आप स्केलिंग कर रहे होते हैं through your remarketing and look like audience and custom audience, then we should try C B O. तो तब हमें सी बी ओ ट्राई करना चाहिए। उसके बाद हमारे पास आता है सेट कैंपेन बजट, इसको भी हमने ऑफ रखना है, सिर्फ हमने यहाँ पर अपनी कैंपेन नेम रखना है। देन वी कंटिन्यू, और जैसे ही हम कंटिन्यू करेंगे हमारे पास कैंपेन के बाद जो है हमारे पास ऐड ग्रुप आता है। फेसबुक में हम इसको एड सेट कहते हैं और टिकटॉक में हम इसे ऐड ग्रुप कहते हैं, ठीक है। कंफ्यूज नहीं होना, दोनों चीज़ें सेम होती हैं, बस नाम का थोड़ा सा फ़र्क होता है। तो मेनली जो हमारे लिए चीज़ होती है वो ऐड ग्रुप और एड्स होता है। ऐड में जहाँ पर हम क्रिएटिव अपनी वीडियो को शो करवाते हैं। तो अगर हमारा ये वाला पोर्शन साइकोलॉजिकली बिल्कुल ठीक होगा, हम अपने ऑडियंस को जान सकेंगे कि, कि किस ऑडियंस को हमने टारगेट करना है, तो हमारे ऐड भी अच्छे बनेंगे, रिजल्ट भी अच्छे आएंगे और टारगेटिंग भी अच्छी कर पाएंगे लोग, और अपनी परचेज़ और रिज़ल्ट भी अच्छे निकाल पाएंगे और प्रॉफिटेबल परचेज निकाल पाएंगे। बट आप विदाउट स्ट्रेटजी या आप ये समझें कि आपको एक ऐड पे अच्छे रिजल्ट आने लग जाएंगे, ऐसा नहीं होता। नाइन्टी परसेंट चांसेस ऐसे नहीं होते, हमें टेस्ट करना पड़ता है। अगर dropshipping कर रहे हैं प्रॉपरली tiktok marketing में हम dropshipping के ही प्रोडक्ट लाते हैं, तो उसके लिए हमें टेस्ट करना पड़ता है। You have a budget. तो अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम टू द पॉइंट बात करेंगे। ऐड ग्रुप पे आपने नाम रखना है। मैं आपको बता देता हूँ ऐड ग्रुप में हमारे पास मेनली होती क्या चीज़ें, हमारे पास ऑडियंस होती है, हमारे पास एजेस होते हैं, हमारे पास जेंडर होता है, हमारे पास इंटरेस्ट होते हैं और हमारे पास यहाँ पे आ, कुछ और ऑप्शंस होते हैं। यहाँ पर मेनली नेम में हम क्या लिखते हैं, हम अपनी ऑडियंस लिखते हैं। तो जब आप टेस्ट कर रहे हैं तो हमारी जो पहला एड सेट होगा या हमारी फर्स्ट कैंपेन होगी, उसमें हम हमेशा ब्रॉड ब्रॉड कैंपेन रखेंगे, ठीक है, या ब्रॉड ऑडियंस रखेंगे और विदाउट एनी इंटरेस्ट। पहले आपने कभी भी इंटरेस्ट नहीं रखा कि हम क्रिएटिव को टेस्ट कर रहे हैं, हमें अभी अपने क्रिएटिव का ही नहीं पता कि हम क्रिएटिव अच्छे हैं या बुरे हैं, तो हम पहले अपनी क्रिएटिव को टेस्ट कर रहे हैं। इसी वजह से हम हमेशा ब्रॉड ऑडियंस रखेंगे। ब्रॉड ऑडियंस का मतलब यह है कि ना ही हमने जेंडर को छेड़ना, ना ही हमने एज को छेड़ना, ना ही हमने किसी भी सेटिंग को छेड़ना। मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताता हूँ। ब्रॉड ऑडियंस रखना है और यहाँ पे आप लिख सकते हैं कि नो इंटरेस्ट, ठीक है, नो इंटरेस्ट मीन्स कोई इंटरेस्ट नहीं होगा। और यहाँ पर आप लिख भी सकते हैं आगे के नो एज, नो जेंडर आप कर लें, ठीक है। जेंडर को आप छेड़ सकते हैं अगर छेड़ना चाहें, अगर आपका थोड़ा एक्सपीरियंस है तो आप जेंडर को पहली कैंपेन में भी छेड़ सकते हैं, लेकिन to the point of learning phase of your pixel तो हमें नहीं छेड़ना चाहिए, ठीक है। अगर आप अपने पिक्सल को लर्निंग फेस में ला चुके हैं तो तब आप छेड़ सकते हैं। अगर लर्निंग फेस में नहीं है, बिल्कुल नया पिक्सल है, तो आप जो है फेज़ ज़ीरो से स्टार्ट करें ब्रॉड ऑडियंस से। और उसके बाद अगर आप आपके पास फर्स्ट क्रिएटिव है तो यहाँ पे मैं क्रिएटिव मेंशन करता हूँ कि मेरा फर्स्ट क्रिएटिव है, ठीक है। और इससे मुझे पता चल जाएगा जब मैं एनालिसिस कराऊँगा ये फर्स्ट क्रिएटिव के लिए मैंने ब्रॉड ऑडियंस ली थी। उसके बाद आता है आपके पास वेबसाइट। यहाँ पे हमारे पास दो ऑप्शन है, एक हमारे पास एक्सटर्नल वेबसाइट का लिंक है और दूसरा हम इंस्टेंट पेज के लिए पर हम अपना ऐड रन करना चाहते हैं। अगर आपके पास वेबसाइट नहीं है तो आप यहाँ पर इंस्टेंट पेज भी क्रिएट कर सकते हैं। तो ये एक अच्छी ब्यूटी है टिकटॉक की। देखें आपके पास वहाँ पर फेसबुक में ऑप्शन होती थी फेसबुक पेज की, यहाँ पर आपको इंस्टेंट पेज की मिलती है, ठीक है। अब हमारे पास अगर हमने हमारे पास वेबसाइट है, ऑब्वियसली बात है हम वेबसाइट पे काम कर रहे हैं, तो यहाँ पर हमारा जो मेन फंक्शन है वो है टिकटॉक पिक्सल का। तो यहाँ से हम अपना पिक्सल सेलेक्ट करेंगे, जैसे कि ये हमारा एक पिक्सल है, ये मैंने सेलेक्ट कर लिया। टिकटॉक पिक्सल कैसे सेटअप करते हैं उसकी वीडियो का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में, आई बटन में भी आ रहा होगा, तो आपने मेक श्योर करना है कि वो वेब वीडियोज़ आपने लाजमी देखी हों, क्योंकि उसके बगैर आप काम नहीं कर सकते। टिकटॉक पिक्सल जब तक सेटअप नहीं होगा आप कैंपेन्स कन्वीनियंस की नहीं रन कर सकते। उसके बाद जो हमारी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो होती है ऑप्टिमाइजेशन इवेंट। देखें ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अगर आप कैंपेन रन कर रहे हैं कन्वर्जन्स की और अब यहाँ पर आपने अपने पिक्सल को लर्निंग देनी है, अपने पिक्सल को लर्निंग देनी है कि आपका आप किस लिए काम कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देखेंगे आपके पास बहुत से इवेंट्स हैं, जैसे कि मेरे बहुत से इवेंट इनएक्टिव हो चुके हैं, तो इनमें से आप add to cart, initial checkout, add payment info, complete payment, ये हमारे काम के जो इवेंट्स हैं वो हैं, ठीक है। इनमें से आप स्टार्ट में आपने कौन सा रन करना है, आप कंप्लीट पेमेंट का रन करें, ठीक है। ऐड टू कार्ट भी कर सकते हैं, लेकिन मैं फिर आपको अगेन बता देता हूँ, ऐड टू कार्ट का इसलिए हम नहीं करते क्योंकि हमारे पिक्सल को इस चीज़ की लर्निंग मिल जाती है कि हम अपने ऐड ऐड टू कार्ट से करें, और जब ऐड टू कार्ट से कंप्लीट पेमेंट की तरफ मूव करते हैं तो हमारा अच्छा खासा खर्चा हो जाता है, अच्छा खासा पैसा देना पड़ता है अपने लर्निंग के लिए। तो स्टार्ट ही आप कंप्लीट पेमेंट से करें, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, ठीक है। आ, तो डिपेंड ऑन योर टेस्टिंग कि आप किस तरह से कर रहे हैं। उसके बाद यहाँ पर ऑटोमेटिक प्लेसमेंट पे रहते हैं और यहाँ पर आपने सॉरी यहाँ पर आपने सेलेक्ट प्लेस प्लेसमेंट में करना है और सिर्फ टिकटॉक पर चेकआउट रहने दें, बाकियों पर आपने अनचेक कर देना है, ठीक है। ये दो जो हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको एडवांस सेटिंग मिलती है। एडवांस सेटिंग में ये आपके पास चार ऑप्शन हैं। आप देखें कि अगर कोई आपकी वीडियो देख रहा है टिकटॉक पर थ्रू द एडवर्टाइजमेंट तो अपने कमेंट्स को ऑफ कर सकते हैं, यूज़र कमेंट्स को, वीडियो डाउनलोड्स को ऑफ कर सकते हैं और वीडियो शेयरिंग को करते हैं। तो मेक श्योर कि ये ऑन ही रहें तो ज़्यादा बेहतर है। और यहाँ पे आपके पास क्रिएटिव टाइप होती है, अगर आप इसको ऑन करते हैं, इस चीज़ को आपने ऑफ रहना है इस वक्त के लिए जब आप टेस्टिंग फेज़ में हैं या आप अपनी फर्स्ट कैंपेन रन कर रहे हैं। उसके बाद आपके पास यहाँ पे दो ऑप्शन है, custom targeting and second is automatic targeting. तो इसमें आपने कस्टम टारगेटिंग पर ही रहना है। और यहाँ पे आपके डेमोग्राफिक है, इसमें आपकी लोकेशन और ये मेन चीज़ है आपका समझने वाला। यहाँ पे देखें आप किस लोकेशन पर टारगेट कर रहे हैं, आपकी फर्स्ट कैंपेन है तो इसको हमने बिल्कुल भी नहीं छेड़ना। उसके बाद लैंग्वेजेस को नहीं छेड़ना। मेल फीमेल में अगर आप पहले ऐड रन कर चुके हैं तो आप मेल या फीमेल के लिए अलग अलग एड सेट बनाएंगे, ठीक है। अगर आपकी फर्स्ट कैंपेन है तो आप ऑल पे ही रहने दें। एजिस को आप फ़िलहाल ना छेड़ें, ठीक है। और उसके बाद आपके पास ये तमाम चीज़ें हैं, इनमें जो हाउस होल्ड इनकम है इसको आपने अभी तक नहीं छेड़ना, ठीक है। हाउस होल्ड इनकम में आपके आपको क्या ऑप्शन मिलती है, यहाँ पे आपको जिप कोड के लिहाज से आपको चीज़ें जो हैं वो कवर करने का मौका मिलता है, लेकिन ये आपके लिए अभी नहीं है, अभी के लिए हम इसको नहीं छेड़ेंगे। उसके बाद हमारे पास आती है ऑडियंस में। ऑडियंस में क्या है कि अब यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिल रहे हैं, कस्टम ऑडियंस और लुक लाइक ऑडियंस। इसके ऊपर मैं डिटेल से वीडियो बनाऊँगा अपनी स्ट्रेटेजीज़ वाले पार्ट में, हम इस चीज़ को कवर करेंगे, ठीक है। और यहाँ से हम एक्सक्लूड भी कर सकते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। जब हम स्ट्रेटजीज अप्लाई करेंगे तो तब हमें कस्टम ऑडियंस और लुक लाइक ऑडियंस की ऑप्शन जो है इन्हांस करने का मौका मिलेगा। उसके बाद हमारा जो इंपॉर्टेंट पार्ट आता है वो है इंटरेस्ट एंड बिहेवियर का। देखिए इंटरेस्ट एंड बिहेवियर में हमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें मिलती हैं। उनमें पहला जो पार्ट है वो है एड इंटरेस्ट का। एड इंटरेस्ट में हमें दो चीज़ें मिल रही हैं, जनरल इंटरेस्ट और परचेज इंटेंशन। देखें अभी हम टेस्टिंग कर रहे हैं तो आपने किसी चीज़ को नहीं छेड़ना, लेकिन मैं आपको फिर भी बता रहा हूँ कि हम परचेज इंटेंशन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम अपना जो भी हमने शूज़ जल सेलेक्ट किया है तो हम यहाँ पर शूज़ का जो है इंटरेस्ट फाइंड करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखें हमें शूज़ का इंटरेस्ट मिल गया मैन एंड वुमेंस का, हम इस पर क्लिक कर लेंगे, ठीक है। और इसी तरह हम अपने इंटरेस्ट जो है वो फाइंड करके यहाँ पर जो है पुट कर लेंगे और मेक श्योर करें यहाँ पर आपने परचेज जो परचेज अटेंशन जो है वो उसको सिलेक्ट किया हो। लेकिन ये हमारी फर्स्ट कैंपेन है और स्ट्रेटजीज़ के अकॉर्डिंग अगर देखें तो हमें ये टेस्ट कर रहे हैं तो हमें कुछ भी छेड़ने की ज़रूरत नहीं है, तो इसे भी मैं फ़िलहाल के लिए डेल कर देता हूँ। उसके बाद हमारे पास वीडियो बिहेवियर आता है कि वो लोग जिन्हें हम टारगेट कर रहे हैं जो हमारी वीडियो को एंड तक देखते हैं, वो लोग जो हमारी वीडियो को लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं और शेयर करते हैं, इनको आप चेक इन कर सकते हैं जब आप अपनी स्ट्रैटेजी के साथ कैंपेन रन करें तब की बात। और यहाँ से आप सेवन डेज़ जो है वो सिलेक्ट करेंगे। फ़िलहाल के लिए हम इसको डेल कर रहे हैं क्योंकि हमारा अभी टेस्टिंग पर्पज़ है तो मैं आपको ये बता रहा हूँ कि फ़र्स्ट कैंपेन रन करते हुए आपने कुछ भी नहीं छेड़ना। दूसरी जो पार्ट आता है वो आता है आपके पास people who carry out the following interaction with creator. अब क्रिएटर के लिए उसने क्या व्यू प्रोफाइल की है या फॉलो किया, उन लोगों को जो लोग लोगों को फॉलो करते हैं उनकी प्रोफाइल देखने हैं उनको आपने चेकआउट करना है, तो आप इसको भी मेक श्योर कर सकते हैं। उसके बाद हैशटैग है, इसको आप अभी के लिए छोड़ दें। अभी आप फर्स्ट कैंपेन रन कर रहे हैं, अपने पिक्सल को लर्निंग दे रहे हैं, तो आपने कोई भी चीज़ें नहीं छेड़नी। और अगर आप चाह रहे हैं कि आपकी लर्निंग पिक्सल की है तो आप यहाँ पर अपने मुताबिक परचेज अटेंशन करके उस जो भी आपका इंटरेस्ट है वो आप यहाँ पे लिखेंगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। मैं फिर आपको अगेन रिपीट कर रहा हूँ कि हम आने वाली वीडियो में स्ट्रेटजी सीखेंगे कि इन स्ट्रेटजीज़ के अकॉर्डिंग आप अपने एड्स को मूव करते हैं और स्केल अप करते हैं। उसके बाद हमारे पास ऑप्शन आती है डिवाइसेस की। यहाँ पे दो ऑप्शन है, एंड्रॉयड और आईओएस, जो एप्पल्स की डिवाइस होती हैं। इसके बाद हमें ऑप्शन मिलता है कि एंड्रॉयड में कौन से होने चाहिए, उनके वर्जन्स क्या होने चाहिए, वो चीज़ें ऑप्शन हमको एक्सप्लोर करने को मिल जाती हैं। उसके बाद उनके मॉडल्स की एक्सप्लोर करने की ऑप्शंस मिलती हैं। और मेक श्योर अगर आप वाईफाई वाला कर लें तो बहुत ज़्यादा बेस्ट है, क्योंकि थ्री जी और टू जी को यूज़ नहीं करता तो हमारे पैसे वहाँ पर यूटिलाइज हो जाते हैं। तो इसको ऑल ही रहने दें तो बेहतर है। उसके बाद कैरियर है हमारे पास, इसको भी रहने दें। एनी प्राइस, इनको भी हम छेड़छाड़ कर सकते हैं, लेकिन ये उन लोगों के लिए जिनके पास बजट अच्छा खासा होता है और जो लोग ऑलरेडी एक्सपर्टीज़ के साथ काम कर रहे होते हैं, ठीक है। ये चीज़ें अभी के लिए हमारे लिए बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है और मैं आपको तमाम चीज़ों को वन बाय वन बताऊंगा जब हम इन चीज़ों को यूटिलाइज़ करेंगे। उसके बाद जो मेन चीज़ आती है वो हमारा शेड्यूल आता है और हमारा बजट आता है। देखें यहाँ पे जो बजट है वो टिकटॉक पे बहुत महंगा है, एटलीस्ट ट्वेंटी यूरो या ट्वेंटी डॉलर से हमें स्टार्ट करना पड़ता है। तो यहाँ पे हम ट्वेंटी जो है वो पेस्ट करेंगे स्टार्ट में। और यहाँ पे हमारी टाइमिंग है, जो हम टाइम जो है शेड्यूल का वो रख सकते हैं। जैसे कि मेक श्योर करें कि आप टाइम जो है ना हमेशा बारह बजे से ही स्टार्ट करें अपना, रात के जो बारह बजे होते हैं वो तब से स्टार्ट करें। लेकिन जो बाहर की कंट्री होती है ना वो मोस्टली मोबाइल यूज़ करती हैं सुबह उठने के बाद, तो वो जब फैमिली या मोबाइल यूज़ कर रही होती है, टिकटॉक फर्स्टली यूज़ करते हैं, तो उनके सामने एड्स आते हैं, तब वो सुबह के टाइम जो मॉर्निंग होती है उस टाइम वो ज़्यादा ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं साइकोलॉजिकली अगर आप देखें चीज़ों को। तो ये आप यहाँ से डेट जो है वो मेंशन कर सकते हैं, ओके करें, ये आपका टाइम डेट आ गया। और इसके बाद आप इनको डेज़ के वाइज भी इनको सिलेक्ट कर सकते हैं कि दिन में मेरी ना जो ऐड है वो बारह में मंडे को इतने से इतने बजे तक जो है ना वो दिखाई दे, ठीक है। तो फिलहाल हम इसको क्लियर कर लेते हैं, हमारे लिए कोई काम की नहीं, हम ऑल पे रखेंगे। उसके बाद यहाँ से आपने देखना है बिडिंग एंड ऑप्टिमाइजेशन आपका हमेशा कन्वर्जेंस ही रहना चाहिए, क्योंकि आप कन्वर्जेंस की ऐड रन कर रहे हैं। उसके बाद कॉस्ट कैप है और लोएस्ट कॉस्ट है, इसमें लोएस्ट कॉस्ट ही रहने दें। इस पर मैं मज़ीद आपको चीज़ें बताऊंगा कि बिड स्ट्रेटजीज़ क्या होती हैं, ऑक्शन क्या होता है, आपकी ऐड की बोली कब लगती है, तो वो तमाम चीज़ें हम देखेंगे। तो पहले हम लोएस्ट कॉस्ट पर ही रखेंगे और इसको नेक्स्ट कर देंगे, ठीक है। जैसे ही आप नेक्स्ट करेंगे आपको जो न्यू टैब जो या न्यू विंडो जो मिलेगा वो आपको ऐड का मिलेगा, ठीक है। अब ऐड क्या होता है वो मैं आपको बताता हूँ। ऐड में आपकी क्रिएटिव होती है जो आप लोगों को दिखा रहे हैं, ठीक है, जो आपने लोगों को दिखाना है वो आपकी क्रिएटिव होती है। यहाँ पे आप उसका नाम रख सकते हैं, मैं इसका नाम रखता हूँ क्रिएटिव वन, ठीक है। आप इसका नाम क्रिएटिव वन रख लें या जो भी आप टेस्ट कर रहे हैं। तो ये हमारा आ गया क्रिएटिव वन। ये हमने क्रिएटिव वन यहाँ पर लिख ली है और यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, use TikTok account to deliver spark. Spark के बारे में आपको बता दूंगा क्या चीज़ होती है स्पार्क, इस पर हमारी एक अलग वीडियो बनेगी। और इसके बाद हमारा जो कस्टम आईडी है, यहाँ पे आपको लोगो लगाने की ऑप्शन मिलेगी। यहाँ पे आपने लोगो लगाना है, मेक श्योर करें लोगो लाजमी लगाया करें, एक ब्रांड शो होता है। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन आपके पास सिंगल क्रिएटिव की ऑप्शन है, सिंगल वीडियो और कलेक्शन एड्स। तो सिंगल वीडियो बेस्ट है, आप सिंगल वीडियो जो है वो अपलोड करेंगे। यहाँ से अपलोड की आपको ऑप्शन मिलती है, आपने इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आप अपने कंप्यूटर से अपनी वीडियो को अपलोड कर लेंगे जो आपने बनाई हुई है वीडियो। और यहाँ से फ्रॉम लाइब्रेरी। और एक और क्वेश्चन के लोगों का क्वेश्चन होता है कि हम dropshipping कर रहे हैं लेकिन हम वीडियो कहाँ से लें, हमें वीडियो कहाँ से मिलेगी, वो भी मैं आपको बताऊंगा कि वीडियो आपको कैसे और कहाँ से मिलेंगी, ठीक है। और यहाँ पे आपके पास टैक्स की ऑप्शन है कि आप टैक्स क्या ऐड करें। देखें टैक्स बहुत इंपॉर्टेंट होता है, लेकिन टिकटॉक में टैक्स जो होता है वो आपके यहाँ पर शो हो रहा होता है, यहाँ पे ये स्पॉन्सरशिप वाली जगह पर, ठीक है। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, ठीक है, जैसे मैंने ये कस्टम लिखा है, ये देखिए टैक्स यहाँ पे शो होता है। तो मेरे ख्याल से इतनी ज़्यादा वैल्यू नहीं है tiktok marketing में कॉपी राइटिंग की, ठीक है। हाँ ये कि आप 50% ऑफ 30% ऑफ इससे आप ग्रैब कर सकते हैं, लेकिन फेसबुक के अकॉर्डिंग देखें ना, कंपैरिजन करें तो इतनी ख़ास वैल्यू नहीं है। यहाँ से आप इसमें स्मार्ट टैक्स ऐड कर सकते हैं, इसको रहने दें, लेकिन आप ज़रूर को टैक्स ज़रूर ऐड करें। इसके बाद आपका आता है इंस्टेंट पेज पे आप काम कर रहे हैं या आप अपनी वेबसाइट पे करें। हम अपनी वेबसाइट पे करें, यहाँ पे हम अपनी वेबसाइट का यूआरएल डाल देंगे, ठीक है। यहाँ पे हमने अपनी वेबसाइट का यूआरएल डाल दिया। यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन है, डायनामिक कॉल टू एक्शन क्या होते हैं। देखें कि कॉल टू एक्शन का मतलब है, आ, मैं स्टैंडर्ड पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आपको शॉप नाउ का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। और डायनामिक में भी आपको क्या होता है कि ऑप्शंस मिलते हैं कि कि आपने किस चीज़ के लिए लोगों को कन्विंस किया है। हमने लोगों को को जो है वो शॉप नाउ के लिए कन्विंस किया, तो मैं डायनामिक यूज़ करता हूँ। और अगर बजट ज़्यादा होता है तो फिर वो डिपेंड करता है कि हम स्टैंडर्ड पर भी चले जाते हैं। डायनामिक यूज़ करें और यहाँ पर आपने चेकआउट करना है शॉप नाउ पर। और उसके बाद आपके पास यहाँ पर ट्रैकिंग ऑप्शंस होते हैं। अगर आपके पास गूगल एनालिटिक्स पे काम किया हुआ तो वो उनके थ्रू भी आप ट्रैकिंग कर सकते हैं। यहाँ पे अपनी ऐप वगैरह सेलेक्ट कर सकते हैं। थर्ड पार्टी यूआरएल बना के आप अपनी ट्रैकिंग जो है वो गूगल एनालिटिक्स में भी देख सकते हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। ये तमाम चीज़ें आपकी कवर होगी। कवर होने के बाद आपने सबमिट कर देना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो आपके पास कैंपेन्स बन जाएगी। मैं आपको कैंपेन दिखा देता हूँ, एक कैंपेन। अच्छा, जैसे ही आपकी कैंपेन क्रिएट होगी तो यहाँ पर वो एक्टिव शो हो जाएगी। कैंपेन एक्टिव शो होगी, लेकिन आपके जो एड सेट हैं एड ग्रुप है वो आपका इनएक्टिव होगा क्योंकि वो टाइम पर ही आपका एक्टिव होगा, ठीक है। अगर आपका फर्स्ट एड एक्टिव नहीं हो रहा तो उस पर मैं वीडियो को डिटेल्स बताऊंगा कब वो एक्टिव होता है। तो आपका कुछ इस तरह से कैंपेन जो है वो क्रिएट होगा। तो आज की वीडियो में हमने सीखा कि कैसे आप कैंपेन जो है वो सिंपल कैंपेन वो बनाकर उसको रन कर सकते हैं अपनी ऐड को। तो अगेन बता देता हूँ कि हम कंप्लीट स्ट्रेटजी से सीखेंगे कैसे हम अपने प्रोडक्ट को TikTok marketing के थ्रू स्केल अप करते हैं, किन स्ट्रेटजीज़ का यूज़ करते हैं। तमाम फेस मैंने क्रिएट किए हैं, मैं आप लोगों के साथ बहुत जल्द यूट्यूब चैनल पर शेयर करूंगा। तो आपने चैनल पर जुड़े रहना ताकि आप लोग वो तमाम चीज़ें सीख सकें जिससे आपको एक अच्छे रिजल्ट जनरेट कर सकें। और मुझे Instagram पर फॉलो करके आप मुझे मैसेज भी कर सकते हैं। इसी के साथ WhatsApp ग्रुप का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया, वो ज्वाइन करें ताकि आप मज़ीद चीज़ें वहाँ पर डिस्कस कर, कर सकें, क्योंकि मैंने वहाँ पर भी एक कम्युनिटी क्रिएट की हुई है जहाँ पर आप TikTok marketing सीख सकते हैं। अभी तक के लिए इतना ही, खुदा हाफिज़।